कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव। स्वागत है आपका प्राइम टीवी में। यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 24 मार्च को शुरू हो रही है। इस बार 51 लाख से ज्यादा छात्र छात्राएं परीक्षा में हिस्सा लेने जा रहे हैं। वहीं इस बार को परीक्षा को नकल विहीन बनाने के लिए भी तैयारियां जारी की हैं। देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में। यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं 24 मार्च से शुरू हो रही हैं। बोर्ड परीक्षा की कॉपियों और प्रश्न पत्रों की सुरक्षा के लिए सख्त सुरक्षा पहरा लगाया गया है। बोर्ड परीक्षा में सबसे बड़ी पहल प्राथमिक स्कूलों के शिक्षकों की ड्यूटी लगाए जाने को लेकर की गई है। बोर्ड ने अपने स्तर से ही परीक्षा ड्यूटी लगाई है, साथ ही शिक्षकों की ड्यूटी स्थल तय कर सूची जारी कर दी है। परीक्षा ड्यूटी की सूची मिलने के बाद प्राथमिक शिक्षक खुद केंद्राध्यक्षों को फोन कर जानकारी ले रहे हैं। दूसरी तरफ बड़ी संख्या में प्राथमिक शिक्षक अभी यह जानने के लिए परेशान है कि उनकी ड्यूटी किस केंद्र पर लगाई गई है। जिन परीक्षा केंद्रों पर उनकी ड्यूटी लगाई गई है वह कहाँ है। इस संबंध में केंद्राध्यक्षों का कहना है कि प्राथमिक स्कूल के शिक्षकों की ड्यूटी बोर्ड कार्यालय से ही लगाई गई है। प्राथमिक शिक्षक कक्ष निरीक्षक की भूमिका निभाएंगे। बता दें कि इससे पहले माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड की परीक्षा के दौरान जिन केंद्रों पर शिक्षकों की संख्या कम होती थी, उन केंद्राध्यक्ष स्वयं बीएसए से संपर्क कर प्राथमिक स्कूल के शिक्षकों की डिमांड कर लेते थे। हालांकि वो संख्या 2-4 ही होती थी। इसके अलावा इस बार की परीक्षा की तैयारियां भी पुख्ता की जा रही हैं, जिसमें कई अहम बिंदुओं का ध्यान रखा गया है। यूपी बोर्ड की परीक्षा 2022 सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी परीक्षा। परिषदीय स्कूलों में भी होने जा रही है परीक्षा। 4000 प्राइमरी शिक्षकों की लगेगी ड्यूटी। बोर्ड ने खुद शिक्षकों की ड्यूटी की बनाई सूची। यूपी बोर्ड इस परीक्षा को लेकर काफी गंभीर है। एक तरफ जहां बड़ी संख्या में सुरक्षा कर्मियों की मदद ली जा रही है, वहीं परीक्षा केंद्रों को पूरी तरह सीसीटीवी कैमरे की नजर में रखा गया है। कभी भी किसी प्रकार की अव्यवस्था होने पर परीक्षा कंट्रोल को उसकी खबर लग जाएगी। वहीं जहां यूपी बोर्ड की परीक्षा होने जा रही है, तो वहीं परिषदीय स्कूलों में भी परीक्षा शुरू हो गई है। परिषदीय स्कूलों के शिक्षकों की ड्यूटी पर अन्यत्र चले जाने की वजह से उनके खुद के स्कूलों पर परीक्षा संपन्न कराने के लिए शिक्षकों की कमी हो सकती है। इसको लेकर तैयारी चल रही है।
केंद्राध्यक्षों को इस बार मालूम नहीं है कि किस शिक्षक की ड्यूटी उनके यहां लगी है। बोर्ड ने खुद शिक्षकों की ड्यूटी लगाकर सूची भेज दी है। इस बार प्राइमरी स्कूल को तकरीबन 4000 शिक्षकों की ड्यूटी लगाई गई है। इसके अलावा इस बार की बोर्ड परीक्षाओं में कई बदलाव भी किए गए हैं। बोर्ड की परीक्षा में पहली बार नए और पुराने पाठ्यक्रम का पेपर एक साथ होगा। पिछले साल बदला था 10वीं 12वीं का कोर्स। अंग्रेजी व इंटर वाणिज्य के कोर्स में हुआ था बदलाव। इस बार नए पाठ्यक्रम की होगी परीक्षा। कोरोना के कारण पुराने छात्रों को दिया गया मौका। पुराने पाठ्यक्रम पर होगी अंग्रेजी व वाणिज्य की परीक्षा। 30,000 से अधिक छात्र पुराने कोर्स पर देंगे परीक्षा। छात्र छात्राओं की सहूलियत के लिए 10वीं 12वीं अंग्रेजी और इंटर कॉमर्स में नए और पुराने पैटर्न्स पर अलग अलग पेपर बनाया गया है। यूपी बोर्ड ने पिछले साल कोरोना में बिना परीक्षा कराए हाई स्कूल और इंटर का परिणाम घोषित किया था। परिणाम से असंतुष्ट छात्रों की मांग पर बोर्ड ने दोबारा मौका देते हुए अंक सुधार परीक्षा कराई, लेकिन उसमें भी काफी छात्र छूट गए। उसके बाद शासन के अंक सुधार परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों को छोड़कर वर्ष 2021 परीक्षा में पंजीकृत छात्रों को एक बार फिर 2022 में निःशुल्क बैठने का मौका दिया है। बता दें कि इस साल 27,83,742 छात्र छात्राएं हाई स्कूल परीक्षा के लिए, 23,091,841 छात्र इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए पंजीकृत हैं। यानी इस बार की परीक्षा में 51 लाख से ज्यादा छात्र छात्राएं इस वर्ष बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होंगे, जिसको लेकर तैयारियां पुख्ता हो चुकी हैं। वहीं इस बार की परीक्षा का परिणाम किस प्रकार का सामने आता है, ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा। प्राइम टीवी के लिए अनुष्का सिंह की रिपोर्ट। हमारे खास रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।